अस्सलाम वालेकुम कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी अच्छी हूँ और आप लोगों की खिदमत में एक नई रेसिपी लेकर फिर से हाजिर हूँ। आज की जो हमारी रेसिपी है गाइस, वो एकदम न्यू रेसिपी, एकदम डिफरेंट और एकदम अनोखी रेसिपी है। आज से पहले आप लोगों ने ऐसी रेसिपी ना देखी होगी, ना खाई होगी, ना बनाई होगी। ये रेसिपी आपको किसी रेस्टोरेंट या ढाबे पर भी ये रेसिपी आपको नहीं मिलेगी गाइस। इस रेसिपी को जब हमने अपने घर में बनाया तो हमारे घर वाले खुद दंग रह गए कि ये रेसिपी तो आज से पहले हमने किसी रेस्टोरेंट या ढाबे ढाबे पर भी नहीं देखी है। ये मेरी अपनी खुद की रेसिपी है। जब इसको हमने घर में बनाया गाइस, हमारे घर वालों को बहुत ही पसंद आया। बच्चे हो या फिर बड़े, हर कोई चाट से और मांग मांग कर खाया गाइस। इतनी यूनिक है और बहुत ही कम सामान में, बहुत ही कम चीज़ों में हमारे घर में ही बनकर ये रेसिपी बिल्कुल तैयार हो जाती है, वो भी एकदम आसान तरीके से। बस इससे पहले मेरी यही गुजारिश है कि पूरी वीडियो देखिए, वीडियो को भगा कर या स्किप करके बिल्कुल मत देखिए। यहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ने वाली है गाइस दूध की। तो यहाँ पर मैं एक लीटर दूध ली हूँ और यहाँ पर मैं ली हूँ कॉर्नफ्लावर, जिसको हम आला रोट कहते हैं। आला रोट को हमने दो से तीन चम्मच, सॉरी गाइस, दो चम्मच हमने पानी में घोल कर रख दिया है। स्टार्टिंग में ही पहले ही आपने देखा है। अब यहाँ पर हमें दो कलर की फूड कलर जो होता है उसका दो कलर की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पर हमने जो है येलो यानी ऑरेंज कलर लिया है और हमने लिया है green कलर यानी हरा कलर। दोनों कलर को मैं थोड़े थोड़े से पानी में डालकर भिगो कर पहले से रख देती हूँ, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर लेंगे हम गाइस कम से कम एक से दो कप कॉर्नफ्लावर लेंगे। आप जिस हिसाब से जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से आप, मीठे की तो कोई तोड़ नहीं होती है, तो आप चाहे जितना भी बना लो तो गाइस मीठा तो बचता नहीं है, क्योंकि मीठा हर किसी को पसंद होता है। और ये मीठा जो एकदम नया है ये तो गाइस एक आदमी पूरा खा जाएगा, मगर पेट तो भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने लिया है एक से दो कप जो है कॉर्नफ्लावर, जिसको हम आला रोट कहते हैं। आला रोट को गाइस हम क्या करेंगे, एक बर्तन में पहले से भिगो कर रख देंगे। जब आला रोट के ऊपर आप पानी डालोगे एकदम हार्ड हो जाता है। आप देख सकते हैं मैं चम्मच से छुड़ा रही हूँ लेकिन ये जल्दी छूट नहीं रहा है। लेकिन जब आप इसको एक बार घोल दोगे, पानी में मिक्स कर दोगे तो फिर जो है बाद में वो इस तरीके से हार्ड नहीं होगा। तो इसको पहले से घोल कर रख दीजिए। देख सकते हैं इसको हमने घोल लिया है। अब हम बढ़ते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर गैस पे हमने एक पैन रख दिया है। पैन के अंदर हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर मैं पानी इसके अंदर डाल दी हूँ। अब इसके अंदर मैं जो है जो अपना कॉर्नफ्लावर दो कप का घोल के रखी हूँ, इसको मैं आधा डालूंगी, आधा मैं बाद में यूज करूंगी, यानी आधा बाद में इस्तेमाल करूंगी। यहाँ पर जो है अब यहाँ पर हमने अपने आला रोट को डाल दिया है और मीडियम आंच करके हमें इसको चलाना है।
आँच को फास्ट बिल्कुल नहीं करना है। फास्ट आँच पर अगर आप डायरेक्ट पकाओगे तो इसमें लाइट कलर नहीं आएगा, इसमें थोड़ा सा लाइट कलर आना चाहिए और इसको जो है मीडियम आंच पर ही पकाइए। अब चलाते रहना है, हाथ को तो बिल्कुल नहीं बंद करना है। जब तक ये पक नहीं जाता, पूरी तरीके से तैयार नहीं हो जाता, तब तक आपको इसको चलाते रहना है। तो जब तक मैं चला रही हूँ तब तक मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग पूरी वीडियो को देखिए, वीडियो को भगा भगा कर या स्किप करके बिल्कुल मत देखिए। रेसिपी अच्छी लगेगा इस अच्छी तो लगेगी क्योंकि मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी से कहती हूँ। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। ये रेसिपी ऐसी है गाइस कि इसको तो अपने घरों में, रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर कीजिए ताकि हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिले। यहाँ पर पानी सूख चुका है, हमने इसको बहुत ही अच्छे से चला चला कर पका लिया है। देख सकते हैं एकदम थिक हो गया है। तो अब हमने जो कलर अपना घोल के रखा था उस कलर को, यानी ऑरेंज कलर को हमने पहले से देख सकते हैं जो रखा था घोल कर, उसको हमने यहाँ पर डाल दिया है। और डालकर अब इनको हम बढ़िया से एकदम अच्छे से कम से कम एक से दो मिनट के लिए फिर से इसमें पका लेंगे। अब थोड़ा सा गाइस अभी जो है कटोरे में लगा था तो थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसमें डाल दी हूँ। अब बढ़िया से इसको हम चलाकर एक से दो मिनट के लिए पका लेते हैं ताकि इसका जो पानी है ये सूख जाए, इसका मॉइस्चर पानी नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से जो है हमने इनको पका लिया है। ये पकने में समय बिल्कुल नहीं लेते हैं। अब हमारे पास है इस तरीके से जो चकले मेकर रहता है, हर घरों में रहता है, आसानी से मिल जाता है। अगर नहीं है जो दूध की थैली वगैरह आती है ना, उस उसको ले लीजिए, उसमें चार से पाँच छः दस जगह तक इसे होल कर लीजिए किसी कील वगैरह से, उससे भी आप आसानी से बना सकते हैं। अगर कहेंगे तो मैं उस पर भी वीडियो ले आऊंगी। अब यहाँ पर मैं अपने चकली मेकर में सारे जो है, जो हमारा बैटर है उसको हमने डाल दिया है। और उसके बाद में गाइस हमें चाहिए फ्रिज का पानी, एकदम ठंडा पानी, अगर बर्फ़ रहे तो और भी अच्छी बात है। कम से कम इस रेसिपी को बनाने से पहले आपको दो से तीन घंटे के पहले पानी को रख देना है फ्रिज में एकदम ठंडा होने के लिए, जैसे कि एकदम मानो कि बर्फ़ की तरह। उसके बाद में इसको हमें पानी में ही डायरेक्ट जो है इस तरीके से सेप देना है। तो इनकी हम सेवइयां बनाएंगे तो सेवइये को हम डायरेक्ट इसके पानी के अंदर ही, ठंडे पानी के अंदर ही डालेंगे। गर्म पानी हमें बिल्कुल नहीं चाहिए, एकदम ठंडा पानी चाहिए। तो सारे जो है जो हमने <clears throat> बैटर बना के रखे हैं, सारे बैटर को हम इसी तरीके से देख सकते हैं चकली मेकर की मदद से हमारे पास था तो हम इससे बना लेते हैं क्योंकि बहुत ही आसानी होगी बनाने में। अगर आपके पास नहीं है तो जो हमने तरीका बताया है उस तरीके से भी आप इसको आसानी से बना सकते हैं, कोई जो है मिस्टेक नहीं होगी, बहुत ही आसानी से बन जाएगी। अब यहाँ पर मैं चम्मच से चला रही हूँ, देख सकते हैं इसके शेप जो है बिल्कुल बरकरार है, शेप इसके बिल्कुल नहीं टूटेंगे। अब इनको हम उठा कर रख देते हैं फ्रिज में। अब हम आगे की दूसरी वाली तैयारी करते हैं। तो फिर से हमने उसी पैन में रख दिया है पानी गाइस, हमने पानी डाल दिया है। और पानी डालकर अब जो हमने आधा घोल अपना कॉर्नफ्लावर का आधा बचा के रखा था गाइस, उस घोल को हम पैन के अंदर डाल देंगे। तो हमने जो दो कप जो है कॉर्नफ्लावर घोल के रखा था गाइस, उसको हमने आधा ऑरेंज में डाला है और आधा हम अब हरे वाले में डालेंगे, यानी हरा कलर बनाएंगे।
ये दोनों कलर जो है हमारी रेसिपी के अंदर बहुत ही क्यूट लगते हैं। अगर आप किसी भी एक कलर से बनाना चाहते हैं तो एक कलर से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने green कलर डाल दिया है इसके अंदर। अब इसको हम उसी तरीके से चला चला कर एकदम थिकनेस होने तक पकाएंगे। इसके अंदर की जो मॉइस्चर है पानी की, ये बिल्कुल ख़त्म हो जानी चाहिए। अच्छा गाइस, एक बात और आपको बता दूं, जैसे ये लिक्विड फॉर्म में रहेगा ना, बिल्कुल लिक्विड की तरह, तैसे अगर तुरंत आप इसको बनाओगे ना तो इसका शेप जो है ना बिल्कुल एकदम लाइट कलर में चमकेगा, जैसे कि आपको पैन में दिख रहा है। अगर वहीं पे आप थोड़ा सा इसको ठंडा कर दोगे या थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा आपको तैयारी करते करते ना, तो थोड़े से इसके कलर जो है थोड़े से डिफरेंट हो जाएंगे, यानी थोड़े से फीके हो जाएंगे। अभी देखिए कैसे ये चमक रहा है। तो जो हमने ऑरेंज वाला बनाया है ना, थोड़ा सा हमारा थिक हो गया था साचा वगैरह निकालते बैठाते हुए। तो सारी तैयारी आप करके रखिए, उसके बाद में फटाफट आप इसको जो है किसी भी थैली के अंदर या फिर जो है साँचे के अंदर डालिए और तुरंत ही इसको बनाइए। अब यहाँ पे इसकी लिक्विड जो है ये देख सकते हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट है इसको बनाने के लिए। हमारा पहले वाला जो था थोड़ा सा थिक हो गया था, ऑरेंज वाला जो था। अभी इसका जो बनेगा सेव ना, इसका सेव थोड़ा सा छोटा छोटा बनेगा, पर कोई बात नहीं है। आप जैसा बनाना चाहते हैं, जो भी शेप में देना चाहते हैं ना, दे सकते हैं। दोनों ही शेप बहुत ही क्यूट लग रहे हैं, आप देख सकते हैं। अभी मैंने जो है मशीन को चलाना भी स्टार्ट नहीं किया है, सिर्फ ये नीचे से चू चू के देख सकते हैं निकल रहे हैं पानी के अंदर। तो अब मैं इसको बंद करूंगी और अब मैं बनाना स्टार्ट करूंगी। तो देख सकते हैं अब हल्का हल्का सा मैं इनको प्रेस कर रही हूँ, मतलब दबा रही हूँ उसको क्लच को। तो देख सकते हैं किस तरीके से ये निकल रहे हैं। और ये जैसे ही ठंडे पानी में जाएंगे ना, ये तुरंत ही हार्ड होना स्टार्ट हो जाते हैं। मतलब एकदम हार्ड नहीं होगा बस, लेकिन यही है कि ये बिखरेगा नहीं। अगर आप इसको गर्म पानी में डाल दोगे तो ये बिखर जाएगा, लेकिन अगर आप ठंडे पानी में डालोगे तो तुरंत ही ये अपना शेप ले लेगा। इसके अंदर की खासियत यही होती है और हमें जो है यही इसी तरीके से ही बनाना है। तो सारे जो है हमने जितने भी दोबारे के हरे कलर वाले हमने घोल बनाए थे, देख सकते हैं सारे के हमने शेप बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो इसी तरीके से आपको भी बनाना है। देख सकते हैं मैं चम्मच से घोल रही हूँ, लेकिन फिर भी इसके शेप में कोई भी मिस्टेक नहीं हो रहा है। अब इनको हम भी रख देते हैं हम फ्रिज में। अब आगे बढ़ते हैं हम। गैस के ऊपर हमने एक कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच घी। यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच घी डालने के बाद में गाइस हमने लिया है ड्राई फ्रूट, जिसमें हमने बारीक बारीक अपने ड्राई फ्रूट को कट कर लिया है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा काजू, थोड़ा सा बादाम और थोड़ा सा सूखा नारियल मैं ली हूँ और इनको हम बारीक बारीक कट कर लिए हैं। देख सकते हैं इनको मैं तेल में यानी घी में थोड़ा सा फ्राई करूंगी, जिससे इसके ऊपर क्या होगा, थोड़ा सा लाइट कलर भी आ जाएगा और इसके अंदर क्रंच आ जाएगा। जब ये हमारे दांतों के नीचे आएगा गाइस हमारा हमारा ड्राई फ्रूट, तो फिर खाने में बहुत ही बेस्ट लगेगा, बहुत ही मज़ेदार लगेगा।
अब यहाँ पर हम इनको धीमी आंच पर जो है थोड़ा सा मतलब भून लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं गाइस। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये फ्राई हो चुका है। अब ये निकालते निकालते गाइस इसका कलर जो है एकदम गोल्डन हो जाएगा। तो ये एकदम परफेक्ट है। तो चलिए फटाफट इनको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, देख सकते हैं ना किस तरीके से कलर अपना बिल्कुल चेंज कर रहा है। तो इसी तरीके से हमें जो है इनको भून लेना है। आप अपने मन पसंदीदा किसी भी ड्राई फ्रूट को डाल सकते हो, अगर नहीं डालना चाहते हो तो भी आप इसको स्किप कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ इसके अंदर दूध। तो यहाँ पर हमने एक लीटर दूध लिया है। दूध को हमने पहले से गर्म कर लिया है। हमारा दूध गर्म है। अगर दूध गर्म रहेगा तो फिर समय बिल्कुल नहीं लेगा, फटाफट आपकी हर चीज़ें बनकर तैयार हो जाएगी। बस आप लोग पूरी वीडियो को देखिए, वीडियो को भगा भगा कर अगर देखेंगे तो बहुत कुछ आप लोग मिस कर देंगे। आपको जो मैं टिप्स और ट्रिक बता रही हूँ, ये सारी चीज़ें आप बिल्कुल मिक्स करो, मिस कर दोगे और आपकी रेसिपी इस तरीके से नहीं बन पाएगी। तो गाइस वापस से मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिले, क्योंकि ये रेसिपी किसी को पता नहीं है। ये रेसिपी मेरी अपनी खुद की रेसिपी है गाइस, तो इसको बनाना तो बनता है, एक बार बनाकर चख कर देखिए, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। अब यहाँ पर हमने फ्लेवर के लिए यानी खुशबू के लिए हमने दो से तीन इलायची जो है छिलके को निकाल कर हमने डाल दी है गाइस। इससे बहुत बढ़िया खुशबू आएगा, टेस्ट आएगा। अभी हमारा दूध जो है ये उबल चुका है, पक चुका है गाइस। अब यहाँ पर मैं डाल दूंगी इसके अंदर चीनी। तो यहाँ पर मैं मीडियम मीठा रख रही हूँ। मीडियम क्या गाइस, बहुत ही मतलब बेस्ट है। यहाँ पर मैं एक लीटर दूध में दो कप चीनी डाल दी हूँ और चीनी डालकर हम बढ़िया से इसको पकाएंगे। और पकाने के बाद में अब क्या करूँगी, जब ये उबलना बंद हो जाएगा गाइस, तो जो हमने दो चम्मच स्टार्टिंग में फर्स्ट में जो हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लावर घोल के रखा था, उसको अब इस टाइम पे हम दूध के अंदर डालेंगे। ये मैं क्यों डाल रही हूँ, ये मैं बहुत ही आसान चीज़ आपको बताई हूँ, कोई भी नहीं बताएगा। जैसे हमें क्या होता है, हमें दूध को जलाना पड़ता है, गाढ़ा करना पड़ता है, तो उसमें दूध की भी ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है गाइस। अब इस तरीके से जब हम दूध को गाढ़ा करते रहेंगे, करते कितना भी गाढ़ा कर लें दूध को, तो इस तरीके से इतना गाढ़ा नहीं होगा। अगर होगा भी गाइस, जैसे कि हम छेना वगैरह बनाते हैं तो उसके अंदर गुठलियां रहेगी। लेकिन जब दूध का कच्चापन निकल जाए, दूध आपका अच्छे से पक जाए, चीनी आपकी अच्छे से पक जाए, तो उसके अंदर बस आप दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, जिसको आला रोट कहते हैं, जिससे हमने अपना सेव बना के रखा है, यानी सेवइयां बना के रखी है, बस उसी को गाइस दो चम्मच घोल कर दूध के अंदर डाल दीजिए और देख सकते हैं इसका कमाल आपके आंखों के सामने है।
दूध को जलाने की घंटों टाइम लगेगी हमें, ना ही दूध को हमें ज़्यादा टाइम तक एक से डेढ़ घंटे पकाने की समय लगेगी। बिल्कुल दो मिनट के अंदर आपकी दूध जो है देख सकते हैं, बिल्कुल क्रीमी मलाई की तरह एकदम थिकनेस बन गई है। अब इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कितनी थिकनेस इसके अंदर आ गई है कि ये चम्मच से नीचे गिर तो रहे हैं मगर चम्मच जो है एक बैग खाली नहीं हो रहा है। तो इस तरीके से ये हमारी जो है दूध एकदम मलाई की तरह बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर इसको हम धीमी आंच पर पका लेंगे और धीमी आंच पर इसको पहले पकने देंगे ताकि इसका जो कच्चापन है ये निकल जाए। जब इसका कच्चापन खत्म हो जाएगा फिर हम गैस को तुरंत ही बंद कर देंगे और इनको हम ठंडा होने देंगे कम से कम आधे से एक घंटे के बाद तक, ताकि दूध हमारा एकदम ठंडा हो जाए। तो ये देखिए अब हमने अपनी सेवैयां निकाल ली हैं। सेवैयां को हम क्या करेंगे, अभी पानी से हम पहले इनको बाहर निकालेंगे। इसका जो इस ठंडा हो गया था इसका शेप थोड़ा सा बड़ा है और ये जो थोड़ा सा गर्म था हरा वाला, थोड़ा नहीं बहुत गर्म था गाइस, तो इसका शेप देख सकते हैं छोटा छोटा साइज का है। तो आप दोनों में से जो भी शेप आप बनाना चाहते हैं, दोनों में से कोई भी शेप आप बना सकते हैं। वैसे दोनों भी बहुत ही क्यूट हैं। अब यहाँ पर मैं अपने सेवैया को इस तरीके से छन्नी पे डालूंगी और इनके पानी को मैं निकाल लूंगी। पूरी तरीके से पानी इसका निकल जाना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, जो हमने दूध की मलाइयाँ यानी दूध को हमने बनाकर रखा है ना, उसमें कलर आ जाएगा। तो हमारी रेसिपी को जो जो कलर छोड़ना था वो पानी के अंदर पूरा कलर छोड़ दी है। अभी दूध के अंदर कोई कलर नहीं छोड़ेगी। तो अब हम अपने पके हुए दूध को लेंगे जिसका हमने पका के रखा है, करमलाई बना के इसको मतलब पका जो है घोल बना के रखा है, देख सकते हैं। अब मैं इसमें हाथ डाल रही हूँ तो ये एकदम ये ठंडे हो चुके हैं। बिल्कुल इसी तरीके से दूध आपका होना चाहिए, गर्म बिल्कुल नहीं होना चाहिए, एकदम ठंडा होना चाहिए। उसके बाद में फिर इसको हम बढ़िया से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद में अब अपनी प्यारी प्यारी सी क्यूट सी सेवैया इसके अंदर डालेंगे। तो ये देखिए गाइस, देख सकते हैं ना कलर आप देख सकते हैं। क्या गाइस आपने पहले, इससे पहले आपने ये रेसिपी कहीं देखी थी, बनाई थी या नहीं बनाई थी गाइस, कमेंट करके प्लीज हमें बताइए। कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए, हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा गाइस। आज की जो हमारी रेसिपी है, क्या आपने इससे पहले देखी थी या बनाई थी गाइस, प्लीज बताइए हमें। अगर रेसिपी हमारी अच्छी लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए और अपने घरों में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा गाइस शेयर कीजिए ताकि हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिले।
रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। इस तरीके से नई नई और आसान रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल पर आपको बहुत ही आसान आसान और बहुत ही न्यू डिलीशियस रेसिपी देखने को गाइस मिलती है।
तो प्लीज़ एक बार इस रेसिपी को बना कर देखिए। देख सकते हैं बच्चे लोग भी कितना मतलब वो कर रहे हैं कि हाँ रेसिपी बहुत ही वाकई में Tasty है। दिखने में ही इतनी Tasty है तो सोचिए खाने में कितनी मज़ेदार होगी। बच्चे तो मेरे आगे पीछे घूम रहे हैं। तो अब मैं चली इनको गार्निश करने के लिए। देख सकते हैं मैं इसको निकाल रही हूँ कटोरिया में, तो कितनी इसके अंदर थिकनेस है ये देखिए, बिल्कुल एकदम मलाई की तरह देख सकते हैं। जिस तरीके से हमारी रबड़ी होती है ना, बिल्कुल उसी तरीके से ये रेसिपी बनकर तैयार हुई है। देख सकते हैं बहुत ही कम बजट में, बहुत ही कम सामान में और घर की ही चीज़ों से हमारा इतना सारा मीठे की रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट से हमने इनको सजाया है, देख सकते हैं। और अब मैं इनको चखकर आपको बताती हूँ। तो वाकई में बहुत ही Tasty है। एक बार इस रेसिपी को बनाना तो बनता है गाइस, एक बार इस रेसिपी को जरूर बनाएं और बनाकर चखकर फिर हमें बताएं कमेंट करके ज़रूर कि आपकी जो मीठे की रेसिपी है वो कैसी बनी है। अगर कोई मिस्ट कोई बात हो गाइस, कोई सवाल हो तो आप बेझिझक हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे। तो चलिए गाइस, एकदम न्यू रेसिपी, डिलीशियस रेसिपी बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। देख सकते हैं कोई भी मेहमान गाइस घर में आने वाले हों, कोई भी पार्टी वगैरह हो तो बनाकर इस रेसिपी को आप खिला सकते हैं। चलिए फिर मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम।